Hello students, welcome to my YouTube channel. तो एक बार फिर आज हम अपनी नई वीडियो लेकर आए हैं जिसमें हमें statistics class tenth statistic exercise 14.2 question number one. Class पहले हम क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। The following table shows the age of the patient admitted in a hospital during a year. Age हमें दे रखे हैं, यहाँ पे नंबर ऑफ पेशेंट दे रखा है और हमसे कहा है find the mode and the mean of the data given above, compare and interpret the two measures of central tendency. Class हमें इसके अंदर जो है मॉड निकालना है। अभी तक जो हम मॉड निकाल के आ रहे हैं, जाके हम क्लास नाइन्थ में भी कर चुके हैं। मॉड होता क्या है? मैक्सिमम नंबर अकर, जो भी नंबर, जो भी बहुत सारी ऑब्जर्वेशन में जो भी नंबर सबसे ज़्यादा आता है या सबसे ज़्यादा जिसकी फ्रिक्वेंसी आती है वो हमारा मॉड होता है। लेकिन यहाँ पे हमने जो नाइन्थ में पढ़ा है वो पढ़ा है हमने अनग्रुप डाटा में। किसमें पढ़ा है हमने? अनग्रुप डाटा। तो अनग्रुप डाटा में हमने क्या पढ़ा है, जैसे कि मान लिया एक क्लास का हमने टेस्ट लिया टेन मार्क्स का, उसमें आए two three seven four five four three four six, one two three four five six seven eight nine, या एक ले लिया हमने सेवन। अब उसमें हमने से कहा गया कि भाई इसके अंदर मॉड बताइए, तो वहाँ पे क्या होता था, ये अनग्रुप डाटा में हम क्या करते थे, जो भी नंबर सबसे ज़्यादा मरतबा आ रहा है, जैसे कि यहाँ पे अगर आप देखें वन टू थ्री, तो फोर जो है वो हमारे पास थ्री टाइम्स आ रहा है, तो यहाँ पे जो आंसर आ गया वो आ गया mode is equal to three, क्योंकि यहाँ पे जो है ये मैक्सिमम नंबर अकर कर रहा है। लेकिन ये थी क्लास हमारी नाइन्थ की बात। अब हम क्लास टेंथ में क्या है, क्लास टेंथ में जो है वो हमारे पास ग्रुप डाटा दे रखा है। वो हमें क्या दे रखा है, ग्रुप डाटा दे रखा है। अब ग्रुप डाटा का हम क्वेश्चन कैसे करेंगे, सबसे पहले क्लास बहुत आसान है ये, इसमें आपको कोई एक्स्ट्रा का वर्क नहीं करना, सिंपल आपको देखना है पहले जो यहाँ पर ये फ्रीक्वेंसी दे रखी है एफ, आपको देखना है कि इसके अंदर सबसे ज़्यादा टाइम्स कौन सा आ रहा है, ये सिक्स है, ये इलेवन, ये ट्वेंटी वन, ये ट्वेंटी थ्री, ये फोर्टीन, ये फाइव। तो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी जो दे रखी है वो आपकी ट्वेंटी थ्री दे रखी है। तो क्लास ये हमारी हो गई मॉडल क्लास। अब इसके अंदर जो पहले हम देखते हैं कि हमारा फॉर्मूला क्या होता है, हमारा जो फॉर्मूला होता है मॉड का वो होता है आपका L plus F one minus F naught upon two F one minus F naught minus F two into H. अब क्लास एक बार हम डिस्कस कर लेते हैं कि ये एल क्या है, ये एफ वन क्या है, ये एफ नॉट क्या है। तो सबसे पहले वैसे तो हमें नाम से ही पता चल रहा है कि अगर आप देखें यहाँ पे ज़ीरो वन टू, हम इसी फॉर्मूले से कर लेंगे वन। वन मीन्स जो हमारे यहाँ पे मैक्सिमम क्या है, तो ये हमारा हो जाएगा एफ वन। जो इससे ऊपर है यानी कि प्रीवियस प्रीसीडिंग, वो हमारे पास हो जाएगा एफ नॉट. जो हमारे पास ये क्या है, ये हमारे पास है एफ टू। और वही क्लास हमारे पास जो मॉडल क्लास है इसकी जो ये चीज़ हो जाएगी ये हमारे पास हो जाएगी एल। और क्लास साइज क्या हो जाएगा, जो इनके बीच में गैप है। तो क्लास हम एक बार लिख लेते हैं, पहले हम देखते हैं lower limit of modal class.
Lower limit of modal class, जिसको हमने एल से शो किया है। जो हमारे पास मॉडल क्लास की अगर आप एल देखें तो कितना है हमारे पास यहाँ पे 35, तो हमने इसको 35 लिख दिया। वहीं उसके बाद आते हैं क्लास साइज। क्लास साइज है हमारा एच, एच क्लास साइज क्या होता है, upper limit minus lower limit. तो यहाँ पे 10 का है, 15 माइनस 5 10, कोई सा भी ले सकती हैं आप, मॉडल क्लास ले ले या कोई सा भी। उसके बाद होता है फ्रीक्वेंसी ऑफ मॉडल क्लास। तो फ्रीक्वेंसी ऑफ मॉडल क्लास जिसको हम बोलते हैं एफ वन, तो फ्रीक्वेंसी ऑफ मॉडल क्लास मैंने टेबल में आपको ऊपर दिखाई दी है। एफ वन कितना है हमारे पास, 23। फ्रीक्वेंसी ऑफ हमारे पास हो जाएगा प्रीसीडिंग, किसकी प्रीसीडिंग द मॉडल क्लास, तो क्लास प्रीसीडिंग मीन्स प्रीवियस, पहले वाला। तो पहले वाला यहाँ पे क्या है एफ नॉट, जो कि हमारे पास 21 है, तो ये एफ नॉट हमारे पास आ गया 21। फिर फ्रीक्वेंसी ऑफ बाद वाला सक्सीडिंग, जो हमारे पास एफ टू कितना है हमारे पास 14। यहाँ पे फॉर्मूला लगा देते हैं, मॉड टू क्या था, L plus F one minus F naught, two F one minus F naught minus F two into H. अब हमारे पास जो एल है, एल हमारे पास कितना आया था 35, एफ वन कितना आया हमारे पास 21 माइनस एफ वन कितना है सॉरी 23, उसके बाद हमारे पास एफ नॉट कितना है, एफ नॉट हमारे पास 21, 2 इंटू एफ वन कितना है हमारे पास 23, ये हमारे पास कितना है 21 माइनस 14 इंटू एच, एच कितना है हमारे पास 10। सिंपल आपको जहाँ जहाँ वैल्यू है जो F one, F naught, F two को उनको रिप्लेस करना है और वहाँ पे वैल्यूज पुट कर देनी है। सॉल्व कर लेते हैं हम एक बार। 35, 23 minus 21 2, 2 into 23 46, minus minus plus sign minus का आएगा, हमारा आ गया माइनस थर्टी फाइव इंटू टेन, thirty five, two ten ज़ा twenty, forty six divide by minus thirty five eleven, thirty five, eleven one ज़ा इलेवन पॉइंट ट्वेंटी वन में से इलेवन गए नाइन नाइन्टी, यानी कि इलेवन एट ज़ा एटी एट। तो class thirty five plus one point eight हुआ, यानी कि thirty five plus one point eight, thirty six point eight, और ये हमारा मॉड हो गया सिंपल। यानी कि इसमें हमें जो क्वेश्चन में, यानी कि मैक्सिमम नंबर ऑफ जो पेशेंट हुए, जो उनकी एज हुई वो कितनी हुई, थर्टी सिक्स पॉइंट एट हुई। फ्रेंड्स अब हम इसी क्वेश्चन का मीन निकाल लेते हैं। यहाँ पे हमें एज दे रखी है five fifteen, fifteen twenty five, twenty five thirty five, thirty five forty five, forty five fifty five. वहीं यहाँ पे हमें नंबर ऑफ पेशेंट दे रखे हैं, ये हमारे पास क्या हो गई एफ आई। तो हम इसको किसी भी मेथड से कर सकते हैं, चाहे हम डायरेक्ट से करें चाहे हम स्टेप डेविएशन से मेथड से करें, लेकिन मैं यहाँ पे स्टेप डेविएशन मेथड लगा देता हूँ क्योंकि वो थोड़ा आसान है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, क्लास मार्क्स निकालेंगे। क्लास मार्क यानी कि एक्स आई, हमारे पास क्लास मार्क क्या होता है, lower limit plus upper limit divide by two, यानी कि five plus fifteen twenty, twenty को जब हम टू से डिवाइड करेंगे ten, fifteen plus twenty five forty, forty को टू से डिवाइड करेंगे ट्वेंटी। मैं कहा था अगर यहाँ पे क्लास साइज टेन टेन का है तो आप क्या करिए, यहाँ पे टेन टेन ऐड कर दीजिए, ट्वेंटी में टेन ऐड करिए थर्टी, थर्टी में टेन ऐड करिए फोर्टी, फोर्टी में टेन ऐड करिए फिफ्टी, फिफ्टी में टेन ऐड करिए सिक्सटी। अब आगे क्या होता है यहाँ पर, नेक्स्ट हमारे पास क्या होता है, यू आई. यू आई क्या होता है, X I minus A. A means मैंने आपको बताया था one two three four five six. तो आप क्या करिए, पहले आप देखिए इसमें क्या है, इसमें हमारे पास दो मिडिल टर्म ये आ गई, हमारे पास दो मिडिल टर्म, वो सॉरी दो टर्म्स ये आ गई, दो टर्म्स ये आ गई, हमारे पास दो मिडिल टर्म्स आई हैं। अब हमारे ऊपर है कि हम या तो ए इसको मान लें या आप ए इसको मान लें। तो हम क्या करते हैं क्लास, इस वाली टर्म को हम ए मान लेते हैं, इस वाली टर्म को हम ए मान लेते हैं, यानी कि यहाँ पे आ जाएगा आपका माइनस फोर्टी अपॉन में एच। एच क्या होता है हमारे पास, एच हमारे पास होता है जो भी क्लास साइज है, क्लास साइज हमारे यहाँ पे टेन है, टेन। तो आप यहाँ पे रखिए ten minus forty minus thirty upon ten minus three आ जाएगा। फिर जैसे ही आप यहाँ पे माइनस ट्वेंटी माइनस फोर्टी रखेंगे, minus twenty upon ten minus two आ जाएगा। यहाँ पे माइनस वन, यहाँ ज़ीरो, यहाँ वन, यहाँ टू। वैसे भी मैंने आपको बता रखा है कि हमेशा आप क्या करिए, यहाँ पे ज़ीरो रखिए जो मिडिल टर्म है, और ऊपर आप निगेटिव इंटीजर्स में ले जाइए, नीचे आप पॉजिटिव इंटीजर्स में ले जाइए। अब क्लास क्या करते हैं, नेक्स्ट में हमारे पास F I U I, F I और यू आई को मल्टीप्लाई करते हैं। कौन सा, एफ आई मीन्स ये वाला एंड you I means ये वाला। हम इन दोनों कॉलम्स को मल्टीप्लाई कर देते हैं एफ आई यू आई को। तो सिक्स थ्री ज़ा एटीन, एलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू, ट्वेंटी वन टू ज़ा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी थ्री ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, फोर्टीन वन ज़ा फोर्टीन, फाइव टू ज़ा टेन। अब क्लास अगर आप देखें ये दोनों पॉजिटिव के हैं तो टेन प्लस फोर्टीन कितना हो जाएगा हमारे पास, ट्वेंटी फोर, वहीं minus eighteen, minus twenty two, minus forty, minus forty, minus twenty one, minus sixty one. अब माइनस के सिक्सटी वन है, प्लस के ट्वेंटी फोर है, तो हमें पता है प्लस माइनस माइनस हो जाएगा। और जब हम सिक्सटी वन में से ट्वेंटी फोर माइनस करेंगे थर्टी सेवन, साइन ग्रेटर का आता है, ग्रेटर यहाँ पे माइनस का है तो यहाँ पे माइनस आ जाएगा। इधर इनको फ्रीक्वेंसी को प्लस कर लेते हैं, कैसे, सिक्स में वन ऐड करें सेवन, सेवन में वन ऐड करें एट, एट में थ्री इलेवन, इलेवन में फोर फिफ्टीन, फिफ्टीन में फाइव ट्वेंटी, टू कैरी, टू में वन थ्री, थ्री में टू फाइव, फाइव में टू सेवन, सेवन में वन एट। ये हमारे पास फ्रीक्वेंसी होगी। अब क्लास हमें क्या पता है, हमें पता है स्टेप डेविएशन का फॉर्मूला। तो स्टेप डेविएशन का फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास, mean sir X bar A plus H summation F I U I upon में समेशन एफ आई। अब ए क्या है, ए हमारा जो एज्यूम मीन, जो हमने मिडिल टर्म मानी है, ए हमारा हो गया forty. H class size, class size कोई सा भी ले लीजिए, यहाँ पे सब में टेन है। Summation F I U I कितना है आपका, माइनस थर्टी सेवन, यहाँ पे कितना है एफ आई एट्टी। अब हमारे पास जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, यहाँ पे हमारे पास कितना आया forty plus minus minus thirty seven upon eight, forty cancel करते हैं हम, तो कैंसिल करेंगे तो एट फोर तक कितने होते हैं थर्टी टू, थर्टी सेवन में से थर्टी टू जाएंगे फाइव, फिफ्टी हो जाएगा, एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट, फिफ्टी में से फोर्टी एट जाएंगे टू ट्वेंटी, एट टू ज़ा सिक्सटीन एंड एट फाइव ज़ा फोर्टी। तो हमारे पास आ गया माइनस के four point six two five. तो क्लास इसमें से फोर्टी में से four point six two five कर दिए, आंसर आ जाएगा thirty five point three seven five, यानी कि ये हमारे पास आ गया मीन। यानी कि अगर कभी आपसे यहाँ पे हमने मॉड से भी करा है और मीन से भी करा है और इनका बाद में कंपेयर करिए, तो मीन का मतलब हुआ एवरेज, यानी कि जो वहाँ पे जो पेशेंट आ रहे हैं नंबर ऑफ पेशेंट, अगर उनकी एक एवरेज एज कही जाए तो आपकी आएगी thirty five point three seven five. और अगर वहाँ पे पूछे मैक्सिमम नंबर ऑफ पेशेंट कितना है, तो मैक्सिमम नंबर ऑफ पेशेंट कितना आया था, वो आया था हमारा थर्टी सिक्स पॉइंट एट। तो मॉड में maximum number of patient, mean में एवरेज ऑफ ए पेशेंट, तो हमें ये चीज़ निकालनी है। तो मैंने आपको स्टेप डेविएशन वैसे पहले हम कर चुके थे, लेकिन मेन ये एक्सरसाइज मॉड की है। मॉड का क्वेश्चन अक्सर पेपर में आ जाता है टू मार्क्स का, इस बार भी बोर्ड में टू मार्क्स का क्वेश्चन आया था। तो अगर आपको कोई भी चीज़ समझ में नहीं आई है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर लिखिएगा, मैं आपको वो, आपके वो डाउट क्लियर करूंगा। क्लास अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिए।